नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अमित और आपका आज की वीडियो में स्वागत है जहांपर हम बात करेंगे न्यू होलेंड के एक बहुत ही खास ट्रैक्टर चपन बीस TX के बारे में इस ट्रैक्टर को न्यू होलेंड ने किसान भाईयों की खास डिमांड को ध्यान में रכते हुए बनाया है क्योंकि इस ट्रैक्टर को आप 36-30 का अपग्रेड وरण भी मान सकते हो वो इसलिए क्योंकि कुछ किसान भाईयों को 36-30 में थोड़ी पावर की कमी महसूस होती थी इसलिए उन्हें 36-30 से थोड़ी जाद H-P का ट्रैक्टर चाहिए था लेकिन 36-30 के बाद सीधा 35-30 मिलता था जो की हायर H-P रेंज में चला जाता है इसलिए न्यू होलेंड ने किसान भाईयों की निमांड को ध्यान में रखते हुए इस ट्रैक्टर को पैंसर टैच्प इंजन के साथ लौंच किया है और अब लुक्स कोई बात करें तो यह ट्रैक्टर आपको न्यू होलेंड के ट्रैडिशनल डिजाइन में मिलता है जिसमें फ्रन्ट टैर 11.24 और रियर टैर 16.30 के मिल जाते हैं इसी के साथ साथ इसमें आपको कंपनी फीटेड कैनोपी भी मिलती है जिससे ड्रैविर की सेफटी बनी रहेगी और इस ट्रैक्टर में एक और खास फीचर मिलता है जिसका नाम है स्काई वोच इससे आप अपने फोन में CHNIE Teleconnect नाम की अप्लिकेशन को इंस्टोल करके ट्रैक्टर की लोकेशन के साथ साथ और भी कई तरह की इन्फोर्मेशन फोन पर ले सकते हो और इसके साथ ही इसके फ्रन्ट एर के ओपर फाइबर बोडी में बहुत ही हैवी फैंडर मिलते हैं जो की कीचर या फिर पडलिंग में बहुत ही काम आएंगे इसके बाद बात करें इसके इंजिन के तो इसमें आपको 39cc का 3-slender टर्वो चार्ज इंजिन मिलता है जो की 2300 RPM पर अपनी 65HP की पावर जनरेट करेगा और इसके साथ साथ आपको इसमें रोटरी टाइप फ्यूल इंजेक्शन पंप मिलता है वहीं पर बात करें इसके एकलीनर की तो इसमें आपको ड्राइ टाइप एकलीनर चोकिंग सेंसर के साथ मिल जाएगा और गेर बोक्स को देखें तो इसमें आपको साइड शिफ्ट में यूजी गेर बोक्स मिलता है जिसमें 12 फोरवर्ड और 3 रिवर्स स्पीड मिलेंगी इसके साथ साथ इसके कलच को देखें तो इसमें आपको double clutch independent lever के साथ मिलता है जिससे PTO का असानी से operate कर सकते हैं वहीं पर आपको इसमें इस side एक छोटा सा lever मिल जाएगा जिसको कीच कर आप इसके four wheel drive gear को engage कर सकते हो इसके बाद इसके dashboard को देखें तो यह आपको New Holland के traditional design में मिलता है और अब front axle को देखें तो इसमें आपको बहुत हैवी front axle planetary drive reduction के साथ मिलता है जिससे आप इस पर loader या dozer असानी से use कर सकते हो इसी के साथ साथ इसमें आपको single acting hydraulic steering मिलता है जो की बहुत ही अच्छे तरीके से काम करेगा और वहीं पर जो इसके front wheel को power देने के लिए propeller साथ नीचे दी गई है उसको भी काफी अच्छे तरीके से cover किया गया है ताकि इसमें कोई भी फसल अफसेस या फिर खर्पतवार ना फसें और इस side इसमें fiber body में toolbox मिल जाता है इसके बाद बात करें इसके brake की क्योंकि इसमें 24 sensing point दिये गए है जिनसे आप किसी भी तरह की मिट्टी में बहतरीन sensing ले सकते हो और इसकी lifting capacity की बात करें तो इसमें आपको 2000 kg की lifting capacity मिल जाती है इसके बाद इसकी PTO को देखने तो इसमें आपको 6 appliance में 540 standard और reverse PTO 57 HP की PTO power के साथ मिल जाती है और अब बात करें इसके rear axle की तो इसमें आपको hub reduction rear axle मिलता है जैसा कि मैं अपनी पिछली हर वीडियो में बताता हूँ की hub reduction EPI और power reduction का फायदा ये होता है कि इससे tractor का crown pinion safe रहने के साथ साथ tractor का कुछ percent तक torque भी बढ़ जाता है वहीं पर पीछे इसमें दो DCV point separate control lever के साथ मिल जाते हैं जिनसे आप किसी भी hydraulic implement को असानी से use कर सकते हो और वीडियो के अंत में बात करें इस tractor प्राइज की तो इसका four wheel drive variant हर्याना स्टेट में 10,90,000 में मिल जाएगा तो बस आज की वीडियो में इतना ही अगर दीगी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सबस्क्राइब और Facebook पेज को फोलो करें